तो चले आज सुबह नाश्ते की टेंशन को दूर किया जाए। आज हम बनाएंगे बहुत ही यूनिक नाश्ता। एक बार बनाएंगे तो आप इसे बार बार बनाना चाहेंगे। इस नाश्ते को हम एकदम कम ऑयल में बनाएंगे और इसका स्वाद भी बहुत लाजवाब होता है, जो शायद ही आपने पहले कभी खाया हो या बनाया हो। बनाया भी होगा तो इस तरीके से नहीं बनाया होगा। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Zaika apne kitchen ka। तो इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं एक कप के करीब कच्चे चावल। तो यहाँ पर हमने जो मोटे वाले कच्चे चावल होते हैं ना, वो वाले लिए हुए हैं। कच्चे चावलों को हमने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देना है और इसमें हम डालेंगे एक कप के करीब पानी। तो यहाँ पर पानी को डालने के बाद हमने अच्छे से इसको मिक्स करके दो, दो से तीन बार वॉश कर लेना है ताकि इसकी जो डस्ट वगैरह है वो बिल्कुल निकल जाए। तो चावलों को हमने दो से तीन बार वॉश कर लिया है और ये अच्छे से वॉश हो चुके हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम लेंगे कुछ इस तरह की स्टेनर। तो यहाँ पर हमने जो जाली वाली स्टेनर होती है वो ली है और इसमें हमने जो चावलों का पानी है वो बिल्कुल निकाल दिया है और चावलों को हमने अच्छे से स्टेनर में फैला देना है ताकि जो चावल है उनका पानी निकल जाए और चावल अच्छे से सूख जाए। चावलों को हमने यहाँ पर 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था। चावलों का जो पानी है वो बिल्कुल निकल गया है और चावल हमारे कुछ इस तरह से सूख गए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चावलों में बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर हमने रखना है एक पैन और जो हमने चावल लिए थे उसको हमने इसमें ट्रांसफ़र कर देना है और इसको अच्छे से हमने दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है ताकि इसका जो भी पानी है वो निकल जाए और ये बिल्कुल अच्छे से सूख जाए। तो चावलों को हमने यहाँ पर दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से चला लिया है। चावलों को हमें भूनना नहीं है, बस इसको हमें जब तक चलाना है जब तक चावलों का मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। तो चावलों का मॉइस्चर ख़त्म हो चुका है। तो चावलों को हमने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो चावलों का हमने कलर चेंज नहीं किया है, बस हल्का सा इसको भूना है। तो यहाँ पर चावल हल्के से गर्म है तो इसको हम ठंडा होने देंगे। और अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार और जो हमने चावल लिए थे वो ठंडे हो चुके हैं, उसको हमने इसमें ट्रांसफर कर देना है। चावलों को हमने अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और यहाँ पर हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, हमें इसका एक फाइन पाउडर बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर हमने चावलों का फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल फाइन पाउडर बनकर तैयार हुआ है। आप चाहे तो इसको किसी छलनी वगैरह से छान सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लेना है एक मिक्सिंग बाउल और जो चावल का हमने जो आटा बनाकर तैयार किया था वो हम इसमें ट्रांसफर कर देंगे और इसमें हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर हमने लिया हुआ है एक कप के करीब पानी, लेकिन हम इसमें पहले आधा कप के करीब पानी डालेंगे और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। स्टार्टिंग में हमने इसमें आधा कप के करीब पानी डाला है। चावल का जो आटा होता है वो पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है, तो आधा कप के करीब पानी हमने और डाल दिया है। टोटल हमने एक कप के करीब पानी इसमें डाल दिया है और इसको हम लगातार मिक्स करते रहेंगे ताकि इसमें एक भी लम्स ना रहे। तो इसमें हमने आधा कप के करीब पानी और डालना है। यहाँ पर हमने टोटल डेढ़ कप के करीब पानी इसमें डाल दिया है। तो यहाँ पर हमें जो बैटर बनाना है वो एकदम स्मूथ सा बैटर बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर जो बैटर है वो एकदम स्मूथ से बनकर तैयार हो चुका है और एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। तो इसमें हम डालेंगे एक छोटा कटा हुआ टमाटर जिसको हमने फाइन चॉप कर लिया है, वो हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे।
आप चाहे तो इसकी जगह और भी वेजिटेबल्स डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो यहाँ पर हमने टमाटर को इसमें डाल दिया है और इसमें हम डालेंगे दो हरी मिर्च, जिसको हमने फाइनली चॉप कर लिया था, वो हम इसमें डाल देंगे। और इसमें अब जाएगा आधा कप के करीब गाजर। गाजर को हमने ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लिया था, वो हम इसमें डाल देंगे। और इसमें अब जाएगा आधी कप के करीब प्याज, जिसको हमने चॉप कर लिया था, वो भी हम इसमें डाल देंगे। और इसमें जाएगा थोड़ा सा हरा धनिया। तो यहाँ पर आपको जो भी वेजिटेबल्स पसंद हो, आप वो वेजिटेबल इसमें डाल सकते हैं। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर जो ये नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, क्योंकि इसमें हमने सारी वेजिटेबल्स डाली हुई हैं और वेजिटेबल्स बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। तो इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पर हमने लिया है आधा छोटा चम्मच के करीब नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसको भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर आपके पास जो भी वेजिटेबल अवेलेबल है वो आप इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा एकदम स्मूथ सा बैटर बनकर तैयार हो चुका है और गैस पर हम रखेंगे एक बर्तन और इसमें हमने दो गिलास के करीब पानी को अच्छे से गर्म कर लिया है और इसके ऊपर हमने रखनी है स्टेनर। तो यहाँ पर हमने स्टेनर के ऊपर ऑयल वगैरह नहीं लगाया है, पानी को हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। तो यहाँ पर हमने जो बैटर बनाकर रखा था उसको हमने इस स्टेनर के ऊपर दो चम्मच के करीब फैला देना है। और यहाँ पर जो ये नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है क्योंकि हम इस नाश्ते को स्टीम करेंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से बैटर को फैला दिया है और बैटर को आपको ज़्यादा पतला नहीं करना है। और इस नाश्ते को कवर करके हमने पाँच मिनट के लिए स्टीम करना है और गैस की फ्लेम को हमने हाई रखना है। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं तो इस नाश्ते को हम खोल कर देख लेते हैं कि नाश्ता हमारा अच्छे से स्टीम हुआ है या नहीं। नाश्ते को हमने उंगली से चेक किया था, नाश्ता हमारा उंगली में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है तो इसका मतलब है नाश्ता हमारा अच्छे से स्टीम हो चुका है। तो नाश्ते को हमने पलट कर एक मिनट के लिए और स्टीम करना है, इससे जो नाश्ता है वो अंदर तक स्टीम हो जाएगा। एक मिनट हो चुका है तो चलिए हम नाश्ते को खोल कर देखते हैं। ये देखिए नाश्ता हमारा दोनों तरफ़ से अच्छे से स्टीम हो चुका है। तो नाश्ते को हम कर लेंगे कट। तो यहाँ पर हमने लिया है एक चाकू और गैस के फ्लेम को हमने बंद कर दिया है और इसको हमने चार पार्ट में डिवाइड कर लेना है। आप चाहे तो इस नाश्ते को कोई भी शेप दे सकते हैं और बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। बच्चों को आप इसको लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए कितना बढ़िया जो हमारा नाश्ता है वो अच्छे से स्टीम हो चुका है। तो सारे नाश्ते को हमने बाहर निकाल लेना है और ये देखिए बहुत ही अच्छे से स्टीम हुआ है और बहुत ही ईजिली ये निकल भी जाता है। बच्चों और बड़ों दोनों को बहुत ही पसंद आने वाला है ये नाश्ता। हेल्दी तो है ही, साथ ही खाने में भी बहुत टेस्टी है। बहुत ही कम समय में सिर्फ़ घर की चीज़ों से ये चावल का हेल्दी नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। और वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने नाश्ते को इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेना है। वैसे तो हम तला भुना बहुत ज़्यादा खाते हैं और अगर ऐसे में हमें सुबह का नाश्ता स्टीम वाला मिल जाए तो क्या कहना, स्टीम वाला नाश्ता। जी हाँ, तो हमने यहाँ पर आज स्टीम वाला नाश्ता बनाकर तैयार किया है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनकर तैयार होता है और बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और आप इस नाश्ते को एक बार बनाकर देखिए ज़रूर। जो लोग डाइट वगैरह करते हैं उनके लिए ये स्टीम वाला नाश्ता बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर सारे नाश्ते को हमने इस तरह से स्टीम करके रख लिया है।
आप चाहे तो इस नाश्ते को ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हुआ है, क्योंकि हमने इसमें सारी वेजिटेबल्स डाली हुई हैं और आप इनको ऐसे खा सकते हैं। बट हम इसको और ज़्यादा फ्लेवरफुल बनाएंगे तो इसके लिए हम क्या करेंगे, गैस पर रखेंगे एक पैन और इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून के करीब ऑयल। ऑयल को हमने अच्छे से गर्म कर लेना है और फिर हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब राई। राई को हमने अच्छे से क्रेकल करना है और इसमें हमने डालना है आधी छोटी चम्मच के करीब तिल। तिल और राई को हमने अच्छे से मिक्स करते हुए क्रेकल कर लेना है ताकि राई और तिल हमारे अच्छे से क्रेकल हो जाएं। और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स। गैस की फ्लेम को हमने लो रखा है और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। इन सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सारी चीज़ें अच्छे से क्रेकल हो जाएं। और इसमें जो हमने नाश्ता बनाकर रखा हुआ था स्टीम करके, वो हम इसमें एक एक करके डाल देंगे। आप चाहे तो इस नाश्ते को बिना फ्राई करे भी खा सकते। फ्राई करके ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो सारे नाश्ते को हमने इसमें डाल देना है। आधे नाश्ते को हमने फ्राई करना है और आधे नाश्ते को हमने स्टीम ही रखना है। तो यहाँ पर हमने आधे नाश्ते को फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर हमने नाश्ते को उलट पलट कर अच्छे से फ्राई करना है और इसका जो कलर है वो हल्का हल्का से चेंज होने लगा है। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम कर दिया है। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार होगा। और इस नाश्ते को और भी ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर। और हम नाश्ते को बहुत ही ज़्यादा चटपटा और मज़ेदार बनाने वाले हैं। तो इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कमी ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें अब डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को हमने इसमें डाल दिया है। गैस की फ्लेम को हमने लो टू मीडियम रखा है और एक एक नाश्ते को हमने कुछ इस तरह से पलट देना है। इससे जो नाश्ता है वो दोनों तरफ से अच्छे से बैक हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने बैक कर लेना है नाश्ते को। और ये कम ऑयल वाला नाश्ता है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। आप भी एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर कम तेल में बनने वाला नाश्ता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी नाश्ता है। तो यहाँ पर नाश्ते का जो कलर है वो हल्का हल्का सा चेंज हो चुका है और इस नाश्ते को हमने बाहर निकाल लेना है। और नाश्ता बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार हुआ है। तो यहाँ पर आपको इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करना है। तो यहाँ पर सारे नाश्ते को हमने एक एक करके बाहर निकाल लेना है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और अमेजिंग नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। और आपका ये नाश्ता कैसा बना, आप अपना फीडबैक हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर दीजिएगा। तो यहाँ पर हमने सारे नाश्ते को एक एक करके बाहर निकाल लेना है और गर्मा गर्म इसको करते हैं सर्व। तो चलिए इसको हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। और ये लीजिए, तैयार है हमारा बहुत ही हेल्दी और कम ऑयल का नाश्ता। आप लोग देख सकते हैं हमने कितने कम समय में सिर्फ घर की चीज़ों से ये चावल का हेल्दी नाश्ता बनाकर तैयार किया है। इसे देखते ही बच्चे बड़े सभी खुद को इसे खाने से रोक नहीं पाएंगे, ऐसी रेसिपी है ये। आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है, खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो यहाँ पर हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर मैं आपको एक नाश्ता तोड़कर भी दिखाती हूँ। ये अंदर से बहुत ही अच्छे से स्टीम हुआ है। ये देखिए कितने अच्छे से हमारा जो नाश्ता है अंदर से भी स्टीम हो चुका है। तो यहाँ पर आपको हमारे नाश्ते की रेसिपी आज की कैसी लगी, आप अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। जब कभी तीखा चटपटा बहुत ही मज़ेदार मुंह का स्वाद बदलना हो तो आप इस नाश्ते को बना सकते हैं।
आप चाहें तो इसको स्टीम करके भी खा सकते हैं और आप चाहें तो इसको फ्राई करके भी खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इस नाश्ते को ग्रीन सॉस या पुदीने की चटनी के संग भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी, टेस्टी और अमेजिंग नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। कुछ अलग बनाना चाहते हैं और झटपट बने और सभी को बहुत ही पसंद आए, बस एक बार आप ये नाश्ता ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपका नाश्ता कैसा बना अपना फीडबैक हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर दीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।